नमस्कार, मेरा नाम है अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे brazing के बारे में। तो चलिए बात करते हैं एकदम बेसिक से। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसको किस टाइप की वेल्डिंग कहते हैं। तो इसको हम सॉलिड लिक्विड वेल्डिंग कैटेगरी में रखते हैं, ठीक है, जिसको टेक्निकली हेट्रोजीनियस कहा जाता है। अब देखिए बात करते हैं भाई ये सॉलिड और लिक्विड क्यों कहते हैं और इसे हेट्रोजीनियस क्यों कहा जाता है। देखिए जो हमारा बेस मटेरियल होता है इसमें मेल्ट नहीं होगा, यानी हमारा इसमें कोई मेल्टिंग नहीं होगा, और जो हमारा फिलर मटेरियल है वो पूरा का पूरा मेल्ट होके गैप में भरा जाएगा। तो यानी लिक्विड हो गया फिलर मटेरियल और हमारा बेस मटेरियल कैसा रहता है, सॉलिड। तो इसलिए इसको सॉलिड लिक्विड वेल्डिंग कैटेगरी में रखा गया है। हेट्रोजीनियस इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें हमारा जो बेस मटेरियल है उसकी केमिकल कंपोजिशन कुछ और होती है और जो हमारा फिलर मटेरियल है इसकी केमिकल कंपोजिशन कुछ और होती है, इसलिए इसको हेट्रोजीनियस कहा जाता है। अब बात करते हैं फिर brazing होती क्या है। brazing एक ज्वाइनिंग प्रोसेस होता है जिसमें हम किसी भी दो सिमिलर या डिसिमिलर मेटल को आपस में जॉइंट करते हैं। किसकी हेल्प से करते हैं? हेल्प लेते हैं हम इसमें एक फ्यूजिबल एलोय की, ठीक है। और ये फ्यूजिबल एलोय जो होता है brazing में इसको कहा जाता है spelter, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं फ्यूजिबल और एलोय क्या होता है। फ्यूजिबल हीट के कांटेक्ट में आके जो गल जाए, फ्यूज्ड हो जाए, उसे फ्यूज्ड कहते हैं। एलोय कहते हैं दो या दो से अधिक तत्वों को, मेटल्स को या नॉन मेटल्स को आपस में मिला जाता है, उसे एलोय कहते हैं। यानी spelter क्या है, एक फ्यूजिबल एलोय है। और ये किससे मिलके बनता है दोस्तों? ये बनता है हमारा कॉपर और जिंक से मिलकर। देखिए बेसिकली कॉपर और जिंक से मिलकर बनता है, जिसमें 60% हम कॉपर रखते हैं और 40% हम जिंक रखते हैं। इसके कॉम्बिनेशन को कहा जाता है spelter. ये क्या है, एक फ्यूजिबल एलोय है और किस कैटेगरी में है, ये हमारा एक फिलर मटेरियल है। I hope everything is clear for you now. क्या spelter की यही केमिकल कंपोजिशन है? देखिए नहीं, ये एक कैटेगरी है जो मैंने आपको बताई है, जो बेसिकली ज़्यादा यूज़ की जाती है। दूसरा, हम इसमें कॉपर में, देखिए कॉपर कॉमन है, कॉपर किसी भी चीज़ में जाएंगे आप कॉपर आपको मिलेगा। कॉपर के साथ अगर आप जिंक ऐड कर देंगे तो ये दूसरा टाइप का spelter बन जाएगा, किसी दूसरे एप्लीकेशन में हम इसे यूज़ करेंगे। और तीसरी टाइप में हम सेम कॉपर के साथ सिल्वर मिला देते हैं। सिल्वर को एजी लिख दूं, चलो सिल्वर पूरा लिख देते हैं। सिल्वर जिसे शॉर्ट फॉर्म में एजी कहा जाता है, इससे मिलकर बनता है। ये तीन बेसिक टाइप के spelter हैं जो हम brazing application में यूज़ करते हैं। तो इससे जो हमारा जॉइंट मिलता है और इस पूरे प्रोसेस में जो हमारा टेम्परेचर रेंज होता है, दोबारा सुनिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसमें जो हमारा टेम्परेचर रेंज होती है वो दोस्तों 450 डिग्री से लेकर, यानी इससे स्टार्ट होती है और हमारा कहाँ तक जाती है, यहां लिखूंगा मेल्टिंग पॉइंट ऑफ हमारे बेस मेटल। ओके, अब समझिए 450 से ऊपर और बेस मटेरियल के मेल्टिंग पॉइंट से नीचे जितने भी हम वेल्डिंग करते हैं उनको कहा जाता है brazing. ये अदर्स वेल्डिंग से केवल टेम्परेचर रेंज के बेस में ही डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि जब हम किसी चीज को उसके बेसिक मैं, मतलब बेस मेटल के जब मेल्टिंग पॉइंट से नीचे रखते हैं तो उसमें क्या होता है, इसमें हमारा जो ये बेस मेटल है मान लीजिए, ओके, ये दूसरा बेस मेटल है, तो इसके बीच में हमारा ये नहीं गलता, बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होता, और हमारा जो फिलर मटेरियल होता है वो इसके बीच में ऐड कर दिया जाता है, जो कि हमारा एज ए जॉइंट बनता है। मेन डिफरेंस है कॉपर और जिंक यानी फिलर मटेरियल की कंपोजिशन हमारे बेस मटेरियल की कंपोजिशन से अलग होती है। इससे एक चीज समझ में आती है, brazing का यूज हम डिसिमिलर मेटल को जॉइंट करने के लिए ज्यादा करते हैं, याद रखना। अब बात कर लेते हैं हम इसमें फ्लक्स की। भैया brazing में कौन सा फ्लक्स यूज करते हैं? तो देखिए दोस्तों, brazing में जो फ्लक्स यूज करते हैं उसे कहा जाता है बोरेक्स, हिंदी में इसे सुहागा कहा जाता है, सुहागा। ओके, बोरेक्स कह लीजिए या बोरिक एसिड कह लीजिए, बोरिक एसिड, ये मेन फ्लक्स हैं जो हम brazing में यूज करते हैं। सबसे ज़्यादा जो यूज करते हैं वो है बोरेक्स। ठीक है, अब बात करते हैं भैया ये कैसे काम करती है, इसका क्या वर्किंग प्रिंसिपल है। एक लाइन में ख़त्म करता हूं। इसका वर्किंग प्रिंसिपल जो होता है, जिसके बेस पे ये काम करती है, वो होता है ड्यू टू कैपिलरी एक्शन। ठीक है, कैपिलरी एक्शन क्या होता है, चलिए इसे जल्दी से समझ लेते हैं। ये मेरा एक बेस मेटल है, ठीक है, तो हमारा इसके अंदर क्या है, हमें एक वेल्ड करना है। मान लीजिए ये मेरा एक कोई सॉकेट है, इसके अंदर मेरे को पाइप का पीस वेल्ड करना है। ठीक है, अब ये मेरा पाइप का पीस आया, ये कुछ इस तरह से। ठीक है, अब सॉकेट और इस पाइप, ठीक है, ये मेरा पाइप है, इसके बीच में क्या है दोस्तों, लिमिट्स है। लिमिट्स मीन्स क्लियरेंस। ठीक है, इसे कहते हैं क्लियरेंस। ये क्लियरेंस क्या करती है, देखिए ये क्लियरेंस ही रिस्पॉन्सिबल होती है कैपिलरी एक्शन के लिए, और इन्हीं क्लियरेंस के कारण कैपिलरी एक्शन होता है। हमारा फिलर मटेरियल इसमें टू सराउंडिंग पूरा अंदर तक भर जाता है। आफ्टर सॉलिडिफिकेशन जो वेल्डिंग आपको मिलती है उसको कहा जाता है brazing. I hope आपको आइडिया लगा होगा क्या होता है ये क्लियरेंस और किस वर्किंग प्रिंसिपल पे ये काम करती है। टाइप बात कर लेते हैं कि भाई brazing के कौन-कौन से टाइप होते हैं, कौन-कौन से मतलब मेथड्स होते हैं। तो देखिए बेसिकली चार मेथड है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम brazing का यूज करते हैं। पहला है torch brazing. टॉर्च मतलब टॉर्च का यूज करते हैं गैस वेल्डिंग में। तो अगर हम गैस वेल्डिंग यानी ऑक्सीजन और एसिटिलीन का यूज हीट करने के लिए करें तो वहां पे उसको हम कहते हैं torch brazing.
दूसरा है furnace brazing. फर्नेस में क्या होता है, देखिए फर्नेस मतलब ऑलरेडी वहाँ पे एक हीटिंग रूम है, यानी एक हीटिंग हमने एटमॉस्फेयर क्रिएट किया हुआ है। अगर उसके हेल्प से हम brazing करते हैं तो उसे कहते हैं furnace brazing. Electric resistance brazing, अब क्या है, इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस के कारण हीट डेवलप करने हीट डेवलप होती है, उस हीट के कारण अगर brazing हो उसको इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस brazing कहेंगे। और लास्ट होता है इमर्सन या dip brazing. इसमें क्या होता है, ऑलरेडी हमारा मोल्टन फिलर मटेरियल होता है, उसके अंदर हम इसे डिप करते हैं और हमें brazing मिलती है। ये इसके बेसिक प्रिंसिपल्स यानी मेथड्स हैं brazing करने के। लास्ट बात करते हैं हम इसकी एप्लीकेशन और एडवांटेज। एडवांटेज बताया था मैंने आपको, डिसिमिलर मेटल आराम से वेल्ड हो जाता है। जैसे कॉपर को आपको सिल्वर के साथ वेल्ड करना हो तो वहाँ पे इजीली हो जाएंगे, दोनों अलग-अलग केमिकल कंपोजिशन के हैं। एसएस को कार्बन के साथ वेल्ड करना हो तो हो जाएंगे। इसका सबसे कॉमन एग्जाम्पल है कार्बाइड टूल्स। देखिए कार्बाइड टूल्स तो बहुत एक अलग ही कंपोजिशन है, बट हम पूरा का पूरा टूल कार्बाइड का नहीं बनाते। तो जो उसकी शैंक होती है यानी हैंडल जिसे आप कह सकते हो या फिर फेस, वो किसका बनाया जाता है, एच एस एस यानी हाई स्पीड स्टील का। उनको जोड़ने के लिए हम वहाँ पे brazing का यूज़ करते हैं। रेफ्रिजरेटर, जो हमारे घर में रेफ्रिजरेटर होते हैं उनकी जो जितनी भी हमारी वेल्डिंग होती है वो सारी की सारी brazing से होती है, ए टू जेड। अंदर जो हमारी ट्यूबिंग है उसकी भी brazing से करते हैं। पाइप की पाइप की या ट्यूबिंग कह लीजिए या इसके फिटिंग्स में हम brazing का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। और भी बहुत सारी एप्लीकेशन है। एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन क्या है इसकी दोस्तों, उसको कहते हैं silver brazing. ये बहुत ज़्यादा वर्ड आता है silver brazing. ये क्या होता है इसको समझ लीजिए। देखिए जब इस केमिकल कंपोजिशन में हम यहाँ कॉपर का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, अगर यहाँ पे कॉपर की जगह आप सिल्वर यूज़ कर लेंगे ना तो उसको silver brazing कहा जाएगा। silver brazing जहाँ कहाँ यूज़ करते हैं हम, जनरली ज्वेलरी एप्लीकेशंस में, यानी वहाँ पे टाँका लगाने में यूज़ करते हैं। ज्वेलरी एप्लीकेशंस में मेनली इसका यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये है बेसिकली brazing के बारे में। Thank you for watching.